Hello everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood and आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं west Bengal SET 2023 में paper 1 का teaching aptitude का एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है methods of teaching. So teaching aptitude की सीरीज में ये हमारा लेक्चर नंबर 7 है। तो स्टूडेंट्स, अगर आपने प्रीवियस लेक्चर नहीं देखा है तो मैं आपको बता दूं कि वहां पे हमने बेसिक मेथड्स डिस्कस किए थे, जहां पे मैंने आपको real life examples and smart tricks के साथ बताया था कि कैसे हम डिफरेंट मेथड्स को याद रख सकते हैं। सो, ये मेथड्स ऑफ टीचिंग में हमारा पार्ट 2 है, इसमें रिमेनिंग मेथड्स को हम डिस्कस करेंगे एंड साथ ही यहाँ पे मैं स्मार्ट ट्रिक्स के साथ ही आपको बताने वाली हूँ कि एग्जाम में कैसे हम कीवर्ड्स को यूज करके इजीली मेथड्स को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर है, सो ज़रूर आप इसको एंड तक देखिएगा। सो मेन कंटेंट पे जाने से पहले मैं आप सभी स्टूडेंट्स के साथ एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन शेयर करना चाहती हूँ, वो ये है कि
कि आप सभी को पता होना चाहिए कि west Bengal SET exam में हमारे पेपर पैटर्न को दो सेक्शंस में डिवाइड किया जाता है, paper 1 and paper 2। Paper 1 जो होता है ये हमारा कॉमन पेपर होता है जिसमें कि टोटल 50 एमसीक्यूज पूछे जाते हैं एंड paper 1 में टोटल 10 यूनिट्स हमारे पास होती हैं। सो, इस पेपर की अगर आप अच्छे से तैयारी करते हो तो यही आपको एग्जाम में अच्छा स्कोर करने में मदद करता है। सो paper 1 का complete course Global Online की टीम आपको प्रोवाइड कराती है जो कि 100% गारंटीड है। सो, इस complete course में आपको मिलते हैं फुल सिलेबस वीडियो लेक्चर्स। आपको पता है कि paper 1 में टोटल 10 यूनिट्स होती हैं। सो 10 की 10 यूनिट्स के वीडियो लेक्चर्स आपको यहाँ पे मिलेंगे जिसमें कि स्मार्ट ट्रिक्स के साथ हमने आपको हर एक चीज बताई है। फुल सिलेबस नोट्स आपको यहाँ पे मिलेंगे। इन फुल सिलेबस नोट्स में हर एक चीज को ग्राफ्स, इमेजेस, डायग्राम्स के साथ प्रेजेंट किया गया है ताकि स्टूडेंट्स एक बहुत इंटरेस्टिंग वे में कॉन्सेप्ट्स को समझ सकें। साथ ही आपको यहाँ पे फुल सिलेबस मॉक टेस्ट मिलते हैं। सेपरेट हर एक यूनिट का मॉक टेस्ट हम आपको देते हैं जो कि आपकी फाइनल प्रिपरेशन में, फाइनल रिवीजन में बहुत ज्यादा हेल्प करता है। एंड सबसे अच्छी बात इस कोर्स की ये है कि इसमें हम आपको 2000 प्लस एमसीक्यूज की पीडीएफ देते हैं। ये क्वेश्चंस ऐसे हैं जो कि एज इट इज एग्जाम में पूछे जाते हैं। एग्जाम से पहले आप लोग अगर सिर्फ ये 2000 क्वेश्चंस को भी पढ़ लेते हो इस complete course के कंप्लीट होने के बाद, फाइनल रिवीजन के लिए ये 2000 क्वेश्चंस को पढ़ लीजिए। As it is questions exam में बहुत बार आते हैं एंड हमारे प्रीवियस बैच के स्टूडेंट्स ने भी इसी के बेसिस पे अपना West Bengal SET exam qualify किया था। इसमें आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी मिलते हैं जिससे कि आपको एक आइडिया हो जाएगा कि किस तरह के टॉपिक, किस तरह के क्वेश्चंस जनरली एग्जाम में पूछे जाते हैं। सो, इस complete course को ज्वाइन करने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स में से किसी भी नंबर पर आप व्हाट्सएप की हेल्प से कॉन्टैक्ट कर सकते हो। सो जनरली इस complete course की फी है 2500 रुपीज, लेकिन अभी हम आप सभी स्टूडेंट्स को फ्लैट 20% ऑफ दे रहे हैं, यानी कि आप लोगों को इसके लिए फीस पे करनी होगी सिर्फ 2000 रुपीज। तो जल्दी से आप इसको ज्वाइन जरूर कर लीजिए। गारंटेड सिलेक्शन के साथ हम ये आपको paper 1 का complete course देते हैं।
इसका एक ऑल्टरनेटिव मैं और भी आपको बताती हूँ कि आपको करना क्या है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कीजिए, वहां पे आपको हमारे ऐप Global Online का लिंक मिल जाएगा। प्ले स्टोर पर इस तरह से हमारा ऐप नजर आता है, आप डायरेक्टली भी सर्च कर सकते हो। ऐप को डाउनलोड करने के बाद आपको अपने मोबाइल से लॉगिन करना होगा एंड then आप डायरेक्टली अपने होम स्क्रीन पर पहुंच जाओगे। इस तरह का इंटरफेस आपको होम स्क्रीन पर नजर आएगा। देन आपको जाना होगा यहाँ पे store सेक्शन पे। store सेक्शन पे जाते ही स्टूडेंट्स आप यहाँ पे देख सकते हो कि एक इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा जहां पे आपको सिलेक्ट करना है ऑल कैटेगरीज, ओके, या फिर ऑल कैटेगरीज की जगह ये जो सर्च बार आपके सामने नजर आ रहा है आपको यहाँ पे जाकर के डायरेक्टली आप लोग डब्ल्यू बी सेट भी लिख सकते हो। ये लिखते ही आपके सामने west bengal set का कंप्लीट paper 1 का course आ जाएगा। आप इस पे क्लिक करोगे सो इसका ओवरव्यू देख सकते हो, क्या क्या चीजें हम इसमें प्रोवाइड कराते हैं, क्या इसकी ड्यूरेशन रहती है। एंड इस कंटेंट को एक्सेस करने के लिए आपको डायरेक्टली कंटेंट सेक्शन पे जाना होगा एंड देन यहाँ पे आप इजीली देख सकते हो कि यूनिट वाइज कंप्लीट हमने सिलेबस कवर किया हुआ है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम teaching aptitude की बात करें तो 23 वीडियो लेक्चर्स में हमने इसको कवर किया है। साथ ही यहाँ पे 2 फाइल्स हैं जिसमें कि teaching aptitude के कंप्लीट नोट्स हैं एंड 4 मॉक टेस्ट यहाँ पे आपको मिलेंगे। तो ये गारंटीड course है, जल्दी से आप लोग इसको ज्वाइन कर लीजिए, बहुत ही ईजी है। कोई क्वेरी अगर इससे रिलेटेड आपको लगती है तो आप हमें कमेंट करके भी बता सकते हैं। आते हैं अपने टॉपिक पे। सो, यहाँ पे मैं आपको बताती हूँ कि पहले हमने क्या-क्या डिस्कस किया था, जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। लेक्चर नंबर 6 में ये चीजें हमने देखी थी एंड आज के इस लेक्चर में हम लोग मेथड्स ऑफ टीचिंग के ये 7 टाइप्स डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें से कि पहला है लेक्चर मेथड, दूसरा है डिस्कशन मेथड, तीसरा है programmed instruction method, demonstration method, brainstorming, role play and case study. ये सभी के सभी टाइप्स बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में हर साल इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो शुरू करेंगे लेक्चर मेथड से। अब लेक्चर मेथड जो है ये सबसे पुराना, ये ट्रेडिशनल मेथड है टीचिंग का। इस मेथड में क्या होता है, टीचर है एंड ये क्लासरूम है। टीचर आएंगे एंड क्लास में जितने भी, अ, बच्चे हैं सबको लेक्चर देंगे, जो भी टॉपिक बुक में लिखा हुआ है वो पढ़ाएंगे और थोड़ी सी वो बोर्ड, ब्लैक बोर्ड जो लिखा, अ, रहता है वहां पे उसकी हेल्प लेंगे एंड टॉपिक अपना कंप्लीट करवाएंगे, चैप्टर अपना कंप्लीट करवाएंगे, दैट्स इट। तो लेक्चर मेथड जो है आप इसको इतना याद रख लीजिए कि ये होता है हमारा टीचर सेंट्रिक मेथड, ठीक है। अब टीचर सेंट्रिक मेथड क्या होता है, ये लेक्चर नंबर 6 में हमने डिस्कस किया था। अगर आपने देखा है लेक्चर तो बहुत इजीली आपको इसका मीनिंग भी समझ आ चुका होगा। So lecture method is a formal or semi-formal dis-, uh, discourse in which the instructor presents a series of events, facts and principles, explore a problem or explains relationship. यहाँ पे आप इसकी हिंदी एक्सप्लेनेशन भी देख सकते हो।
कि कोई भी घटना है, कोई भी फैक्ट है, कोई भी टॉपिक है, बस टीचर क्लास में आएंगे, एज इट इज वो चीज स्टूडेंट्स को बताएंगे और क्लास से चले जाएंगे। इसमें किसी भी तरह का फीडबैक नहीं होता, स्टूडेंट्स को क्या लग रहा है, स्टूडेंट्स को इंटरेस्ट है कि नहीं, ये सब चीजें इसमें इन्वॉल्व नहीं होती हैं। ठीक है, लेक्चर मेथड के कुछ बेनिफिट्स भी हैं। पहला बेनिफिट ये है कि अगर क्लास बहुत बड़ी है तो वहां पे सबसे अच्छा काम यही करता है। अब मान लीजिए कि 100 स्टूडेंट्स की क्लास है तो वहां पे लेक्चर मेथड ही काम करता है। वहां पे अगर हम सोचें कि छोटे लेवल पे हम सब बच्चों को प्रैक्टिकल करके चीजें बताएंगे तो वो पॉसिबल नहीं होती। सो, ऐसी जगह जहां पे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स बहुत ज्यादा है, नंबर ऑफ ऑडियंस बहुत ज्यादा है, वहां पे हम लेक्चर मेथड यूज करते हैं। ये क्वेश्चन एग्जाम में एक बार आ चुका है तो इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा। दूसरा है it creates new ideas. Lecture method में नए आइडियाज जनरेट होते हैं क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं। कई बार हो सकता है कि कोई टीचर लेक्चर दे रहे हैं, आप जैसे जब भी प्रोफेसर बनोगे आप लेक्चर दे रहे हो, कोई स्टूडेंट सामने से कोई क्वेरी कर दे तो न्यू आइडियाज जनरेट हो सकते हैं। A teacher is experienced and has mastery of the subject, explains all the points and can answer all the questions raised by students. तो लेक्चर मेथड में यही होता है कि टीचर जो है उनकी अपने सब्जेक्ट में मास्टरी होना जरूरी है ताकि कोई स्टूडेंट कोई भी क्वेश्चन रेज करे तो टीचर उसका आंसर दे सके एंड हर एक पॉइंट को डिटेल में एक्सप्लेन कर सके। नेक्स्ट इसमें बोला गया है students can ask if they need any clarification. तो स्टूडेंट्स पूछ सकते हैं, यानी कि इसमें थोड़े बहुत लेवल पे फीडबैक भी होता है। लर्न थ्रू लिसनिंग। अब लेक्चर क्या होता है, लेक्चर में जैसे मैं अभी आप लोगों को आ, मैं ये बोल सकती हूँ कि ऑनलाइन लेक्चर है क्योंकि मैं सिर्फ बोल रही हूँ, आप लोग अपने घर में सुन रहे हो, ठीक है। सो इसमें क्या होता है, लिसनिंग, आप मुझे सिर्फ ध्यान से सुन रहे हो, स्क्रीन पर जो सामने लिखा है उन पॉइंट्स को नोट कर रहे हो, तो यहीं से आप लोग चीजों को सीख सकते हो। A teacher explains all the points, students give their input. Teacher discuss the whole topic in class in easy language, students can easily understand the topic. So यहाँ पे मेजर पॉइंट यहाँ पे ये होता है कि ये एक टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो कोई भी टॉपिक अगर लेते हैं तो उसको एक इजी लैंग्वेज में बताएं ताकि स्टूडेंट इजीली उन चीजों को समझ सके, फिर चाहे टॉपिक जितना भी डिफिकल्ट हो वो लेक्चर मेथड में यूजफुल रहता है। ठीक है, यहाँ पे मैं बता चुकी हूँ कि लार्ज नंबर ऑफ ऑडियंस अगर है तो वहां पे यूजफुल रहता है। A teacher provides all, all knowledge related to the topic. अब जैसे आज हम लोग मेथड्स ऑफ टीचिंग कर रहे हैं, ठीक है, तो इससे रिलेटेड कोई भी जो ये जो टॉपिक है इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी है, जितनी भी इसकी डिटेल्स हैं, जितनी भी इसकी एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस है, वो सारी की सारी मैं आज आप लोगों की क्लियर करने वाली हूँ। ठीक है, तो पहले मैं थ्योरी करवाऊंगी, फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करवाऊंगी। तो वही है कि टीचर जो है नॉलेज प्रोवाइड करवाते हैं किसी उस पर्टिकुलर टॉपिक को लेकर के। ये सब चीजें आती हैं लेक्चर मेथड में, यहाँ पे आप इसको हिंदी में भी देख सकते हो।
So I hope lecture method बिल्कुल क्लियर है आप लोगों का। इसको हम ट्रेडिशनल मेथड बोलते हैं जिसमें चॉक एंड टॉक यूज होता है। चॉक के थ्रू बोलते बोलते टीचर्स चीजें समझाते हैं, इसमें कोई इंटरनेट, कोई कंप्यूटर, कोई स्मार्ट बोर्ड्स, ये सब चीजें यूज नहीं की जाती। अब ये जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन है स्टूडेंट से मैं बता दूं कि 2015 यूजीसी नेट एग्जामिनेशन में एज इट इज पूछा गया था। इसमें बोला गया है which of the following statement is not correct. Lecture method can develop reasoning. क्या लेक्चर मेथड से हम रीजनिंग को डेवलप कर सकते हैं? Lecture method can develop knowledge, इससे हम अपना ज्ञान बढ़ा सकते हैं, चाहे टीचर हो चाहे स्टूडेंट हो। Lecture method is one way process, यानी कि वन वे प्रोसेस का मतलब क्या होता है, जैसे टीचर है स्टूडेंट है, सिर्फ टीचर बोले जा रहे हैं, स्टूडेंट कोई फीडबैक नहीं दे रहे, स्टूडेंट्स की ज्यादा इन्वॉल्वमेंट नहीं है, तो ये है वन वे प्रोसेस। अगर स्टूडेंट्स की भी पूरी इन्वॉल्वमेंट रहती, जैसे कि डिस्कशन मेथड में होता है जनरली, तो वो होता है टू वे मेथड। ये है वन वे प्रोसेस या वन वे मेथड, ठीक है। नेक्स्ट है during lecture, lecture method students are passive. तो स्टूडेंट्स इस मेथड में बिल्कुल पैसिव रोल प्ले करते हैं, बस वो बैठ के सुन रहे हैं चीजों को। तो कौन से स्टेटमेंट नॉट करेक्ट, यानी कि इनकरेक्ट कौन से स्टेटमेंट है, बहुत इजी क्वेश्चन है, that is option number 1, ठीक है। सो अच्छे से आई होप इसको आप समझ गए हो। एंड इसका आंसर अगर आपने मुझसे पहले और ठीक आंसर दिया है तो मुझे कमेंट जरूर कीजिएगा। यहाँ पे आगे भी मैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लेकर आने वाली हूँ। अब करते हैं दूसरे मेथड की बात जो जो कि है discussion method. So it is a method in which group discussion techniques are used to reach instructional objective. अब डिस्कशन मेथड में क्या होता है, ग्रुप्स बना दिए जाते हैं स्टूडेंट्स के। इस तरह से स्टूडेंट्स के 4 ग्रुप्स बना दिए गए हैं एंड टीचर क्या करेंगे, उनको एक पर्टिकुलर टॉपिक दे देंगे जिसपे कि वो लोग डिस्कशन करेंगे, राइट। सो इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव यानी कि कोई प्रॉब्लम है जिसका सॉल्यूशन हमने ढूंढना है, तो यहाँ पे बच्चों के पॉइंट ऑफ व्यू देखेंगे एंड लास्ट में टीचर जो है वो कंक्लूड करेंगे कि कौन से ग्रुप के पॉइंट्स जो है, कौन से ग्रुप की डिस्कशन जो है वो बिल्कुल करेक्ट थी। Students listen to others opinions and express their opinions. I hope आप यहाँ से समझ रहे हो, बहुत ईजी है ये, हिंदी में भी आप देख सकते हो कि एक ग्रुप के छात्र क्या करेंगे, दूसरे ग्रुप के छात्रों के जो भी पॉइंट्स है, किसी जैसे कि मान लीजिए उन्होंने पॉलिटिक्स को लेकर के कुछ बात चल रही है, ठीक है, ए वाले पहले बी वालों के पॉइंट ऑफ व्यू सुनेंगे, उसके बाद बी वाले ए वालों के पॉइंट सुनेंगे कि अच्छा वो क्या कहना चाहते हैं, उसके बाद यहाँ पे डिस्कशन स्टार्ट होगी, वो एक दूसरे पे पॉइंट्स रेज करेंगे, ये सब प्रोसेस रहता है इसमें।
नेक्स्ट है discuss with teachers the points that were missed during the discussion. So discussion method में टीचर्स की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि अगर कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट उस चीज को लेकर के मिस हो चुके हैं तो वो उस डिस्कशन के एंड में या डिस्कशन के दौरान वो चीजें स्टूडेंट्स को जरूर बताएँ। नेक्स्ट है students can learn on their own, find out key points. तो अगर इस ग्रुप में मान लीजिए कोई एक स्टूडेंट ऐसा है जिसको नहीं पता जिस टॉपिक पे डिस्कशन हो रही है उसके बारे में कुछ भी नहीं पता, तो यहाँ पे उनको नॉलेज बढ़ेगा, वो ध्यान से सुनेंगे एंड हो सकता है कि डिस्कशन करते करते उनके खुद के दिमाग में कुछ आइडियाज, कुछ की पॉइंट्स जनरेट हो जाएँ जो कि एक्चुअल में उनको बहुत हेल्प कर सकते हैं। Students exchange their ideas. Students get point of view of all and not only those who speak, who always speak. सबके पॉइंट ऑफ व्यूज यहाँ पे देखे जाते हैं कि ये हमारी टीम वाले सही बोल रहे हैं, दूसरे टीम वाले क्या बोल रहे हैं, क्या ये सच है या नहीं है। तो इस तरह से बहुत ज़्यादा नॉलेज जो है वो शेयर हो सकता है इस डिस्कशन की हेल्प से। After discussion when students give their presentation the teacher correct their mistakes. So यहाँ पे टीचर क्या करते हैं, तो बच्चों को ऑब्जर्व करते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिस हो गए हैं वो भी उनको हाईलाइट करके बताते हैं, लास्ट में कंक्लूड भी करते हैं। लेकिन साथ में डिस्कशन के दौरान अगर किसी टीम का कोई स्टूडेंट कुछ इनकरेक्ट, कुछ गलत इंफॉर्मेशन शेयर कर देते हैं तो टीचर वहां पे उनको रोक करके समझा भी सकते हैं। Students can make their own notes. The learning is more effective in this case. ये वाली जो स्टेटमेंट है ये एग्जाम में पूछी गई थी पहले भी, चार पांच ऑप्शंस गिवन थे एंड वहां पे पूछा गया था कि बेस्ट जो डिस्कशन मेथड है वो क्या है, तो वो sorry best teaching learning method process कौन सा है, तो वो था discussion method. They don't have to rely on rote learning. Rote learning का मतलब होता है रट्टा मारना। आप लोगों को पता होगा रट्टा कैसे मारा जाता है, है ना? बस पढ़ रहे हैं, एक दिन चीज याद रहेगी, अगले दिन भूल जाएंगे। तो इसमें इतनी डिटेल में किसी चीज पे डिस्कशन हो गई होती है कि रोट लर्निंग की कोई बात ही नहीं है, हर एक स्टूडेंट के माइंड में पॉइंट्स नोट हो ही जाते हैं। नेक्स्ट है develops creativity among students. तो हर एक स्टूडेंट इसमें क्रिएटिव रोल प्ले करता है। हो सकता है कि किसी एक टॉपिक पे किसी स्टूडेंट को नहीं नॉलेज हो, लेकिन दूसरे टॉपिक पे कभी डिस्कशन होगी तो वहां पे उनको जरूर पता होगा। तो इस तरह से स्टूडेंट्स और बच्चे जो भी होते हैं वो बहुत क्रिएटिव हो जाते हैं। It evokes thinking among students. तो जो थिंकिंग एबिलिटी होती है बच्चों में वो यहाँ से इवोक होती है। तो इस स्टेटमेंट को भी नोट कर लीजिए, एग्जाम में पूछा गया था एक बार कि कौन सा टीचिंग मेथड है जिससे कि स्टूडेंट्स की थिंकिंग एबिलिटी जो है वो जनरेट होती है, वो इवोक होती है। सो राइट आंसर होना चाहिए डिस्कशन मेथड, राइट। सो यहाँ पे हिंदी एक्सप्लेनेशन भी है आप लोगों के सामने, आप चाहो तो इसको नोट कर सकते हो, ठीक है।
नेक्स्ट अगर हम बात करें which among, uh, which one of the following is the best method of teaching, ये अभी मैंने आपको बताया कि एग्जाम में क्वेश्चन आया था 2016 में। सो बेस्ट मेथड कौन सा है टीचिंग का? Lecture method, discussion method, demonstration method, question answer method. ठीक है, सो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 3, डेमोन्स्ट्रेशन मेथड। अब आप बोलोगे कि डेमोन्स्ट्रेशन तो मैम ने करवाया ही नहीं, तो जो नेक्स्ट मेथड है वो यही है। इसमें क्या होता है, डेमो। जैसे कि अगर मैं आप लोगों को डायरेक्टली बताऊं कि कैसे ड्राइव कैसे करते हैं, अगर मैं आपको बस थ्योरी बताऊं, जैसे अभी पढ़ा रही हूँ वैसे ही बताती रहूँ तो आप लोग नहीं समझ पाओगे। तो जब मैं आपको डेमो दूंगी एक्चुअल कार में, जब मैं आपको बिठाकर बोलूंगी कि इसको ड्राइव करो, तो वो होता है डेमोन्स्ट्रेशन मेथड। तो इससे आप बेस्ट सीख सकते हो, बेस्ट वे में चीजों को सीख सकते हो। Next question is maximum participation of students is possible in teaching through. So students की मैक्सिमम पार्टिसिपेशन किसमें होती है? राइट आंसर है जो अभी हमने बात की, दैट इज डिस्कशन मेथड। ठीक है, नेक्स्ट टाइप है हमारे पास प्रोग्राम्ड इंस्ट्रक्शन मेथड। ये मेथड बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। It is use to provide remedial instruction. यहाँ पे आप हिंदी एक्सप्लेनेशन भी देख सकते हो, यानी कि उपचारात्मक निर्देश ये प्रदान करता है। It provide makeup instruction for late arrivals, absentees and trans, transients. ठीक है, सो प्रोग्राम्ड इंस्ट्रक्शन मेथड में क्या होता है, कुछ स्टूडेंट्स हैं जो कि लेट आए हैं या जो बहुत एब्सेंट रहे थे, तो उन लोगों के लिए, जैसे कि आज का लेक्चर है, ठीक है, आज के टॉपिक पे जाने से पहले मैं कल का टॉपिक डिस्कस करूंगी थोड़ा सा। जैसे आज की वीडियो पे शुरू करने से पहले मैंने आपको कल का बताया कि हमने कल क्या-क्या पढ़ा था। ठीक है, तो ये होता है प्रोग्राम्ड इंस्ट्रक्शन मेथड। ये हमेशा लेट अराइवल्स या जो स्टूडेंट्स एब्सेंट होते हैं उनको हेल्प करता है। To maintain previously learned skills that are not performed frequently enough, to accelerate capable students. कई बार होता है ना कैपेबल स्टूडेंट्स मिस कर जाते हैं, या फिर एक ये बोल सकते हैं कि छोटा सा रिवीजन के रूप में काम करता है। To provide enough common background among students, to provide the review and practice of knowledge and skills. यहाँ पे आप देख सकते हो इसकी हिंदी एक्सप्लेनेशन। अब आता है मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइप, जिससे कि एग्जाम में हर साल क्वेश्चन पूछा जाता है, दैट इज डेमोन्स्ट्रेशन मेथड। तो डेमोन्स्ट्रेशन मैंने आपको बताया कि हम डेमो देते हैं किसी भी चीज को सिखाने के लिए। जैसे अगर आप लोगों को कंप्यूटर पढ़ाया जा रहा होगा स्कूल में या कॉलेज में, ठीक है, आप लोगों को प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सिखाई जा रही है, तो आपको अगर सिर्फ थ्योरी करवाई जाएगी तो आप याद तो रख लोगे, रोट लर्निंग तो वहां पे होगी, लेकिन आप प्रैक्टिकल नहीं कर पाओगे। अच्छे से आपने कंप्यूटर चलाना कब सीखा? जब एक्चुअल में आप लोगों को डेमो दिया गया कि कैसे कंप्यूटर ऑन करना है, कैसे इसको चलाना है, जब एक्चुअल में आप लोगों ने खुद से कंप्यूटर चलाना शुरू किया। ठीक है, so demonstration method is a method of instruction where the instructor by actually performing an operation और doing a job shows the students what to do and how to do it.
ठीक है, यहाँ पे टीचर बताते हैं कि कैसे काम करना है एंड किस तरह से आप कर सकते हो, कौन सा काम कैसे करना है, हर चीज इसमें बताई जाती है। यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट है टू टीच मैनिपुलेटिव ऑपरेशंस और प्रोसीजर्स, टू टीच ट्रबल शूटिंग। ठीक है, यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट है कि to teach safety procedures. Generally जो सेफ्टी प्रोसीजर्स होते हैं, बहुत से कोर्सेज ऐसे होते हैं जहाँ पे विदाउट डेमोन्स्ट्रेशन मेथड हम नहीं टीचिंग कर पाते, तो ये इसीलिए इसको बहुत इंपॉर्टेंट मेथड माना जाता है। ठीक है, बस इसको आप पॉइंट्स को देख लीजिए, राइट। नेक्स्ट है ब्रेनस्टॉर्मिंग, मोस्ट इंपॉर्टेंट, इससे भी क्वेश्चन आता है एंड स्टूडेंट्स इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, तो मैं यहाँ पे आपको बताती हूँ अच्छे से। ठीक है, ये जो है मोस्ट इंटरेस्टिंग होता है, इंफॉर्मेटिव होता है, गेन इससे बढ़, नॉलेज गेन होता है, इससे ज्ञान बढ़ता है। ठीक है, ज्ञान बढ़-, बढ़ाओ मतलब ज्ञान इससे बढ़ता है। ठीक है, लर्निंग इज इफेक्टिव। ब्रेनस्टॉर्मिंग क्या होता है, कोई टॉपिक पे आपको बोला जाएगा इसका सॉल्यूशन ढूंढो, ये इस टॉपिक के बारे में कुछ बताओ, तो इसमें क्या होता है, more participation of students, students का बहुत ज्यादा पार्टिसिपेशन रहता है इसमें। स्टूडेंट्स किसी टॉपिक पे अपना ओपिनियन देते हैं, उनको लगता है कि हाँ हमारी इसके बारे में क्या राय है, हम इसके बारे में क्या सोचते हैं, क्या कहना चाहते हैं, वो सब कुछ यहाँ पे बताते हैं। जैसे कि अभी हम लोगों ने डिस्कशन मेथड देखा था, ये भी उसी की तरह होता है। इसमें भी क्रिएटिव थिंकिंग को एनकरेज किया जाता है। Students think beyond their knowledge. नहीं पता, कई स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं कि तुक्के मारने लग जाते हैं, गेस करने लग जाते हैं, कई बार वो भी काम आ जाते हैं। जो भी है, अगर इस तरह के डिस्कशन मेथड एंड ब्रेनस्टॉर्मिंग में स्टूडेंट्स एक्टिवली, एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं तो उनका नॉलेज इसमें बढ़ता ही बढ़ता है। Simple topic can be learn from different angles, यानी कि एक टॉपिक के कितने पॉइंट ऑफ व्यूज हो सकते हैं। एक पर्सन इस टॉपिक के बारे में कुछ और बोलेगा, दूसरा पर्सन कुछ और बोलेगा, तीसरा पर्सन कुछ और बोलेगा। ठीक है, तो कितने पॉइंट्स हो सकते हैं, कितना हमारा इससे नॉलेज बढ़ सकता है, ये होता है ब्रेनस्टॉर्मिंग। अब ग्रुप डिस्कशन एंड ब्रेनस्टॉर्मिंग में ये डिफरेंस है कि ग्रुप डिस्कशन में हमें हमेशा ग्रुप्स बनाए जाते हैं एंड ब्रेनस्टॉर्मिंग में सिंगल कैंडिडेट को भी लिया जा सकता है। ठीक है, यहाँ पे हिंदी पॉइंट्स देख सकते हो आप लोग। नेक्स्ट पॉइंट है रोल प्ले। रोल प्ले क्या होता है, ये भी एक इंटरेस्टिंग मेथड होता है, इससे भी स्टूडेंट्स की जो क्रिएटिविटी है इसको एनकरेज किया जाता है। अब मान लीजिए रोल प्ले में हर एक स्टूडेंट को, जैसे कि मान लीजिए इसका एक एग्जांपल मैं आपको देती हूँ कि हिस्ट्री का कोई चैप्टर मैं आपको पढ़ा रही हूँ, उसमें मल्टीपल लोग हैं। अब हिस्ट्री में बहुत से लोगों के बारे में वर्णना की जाती है, उनके बारे में बताया जाता है। तो एक स्टूडेंट को जैसे मान लीजिए राम बना दिया गया, दूसरे स्टूडेंट को लक्ष्मण बना दिया गया, तीसरे को सीता बना दिया गया, ठीक है, इनको हनुमान बना दिया गया, इस तरह से कुछ भी हो सकता है। तो ये रोल प्ले है। इस तरह से क्या होगा कि बच्चे बहुत इंटरेस्ट के साथ देखेंगे और उनको याद रहेगा कि अच्छा राम थे, राम की जो धर्म पत्नी थी उनका नाम सीता था, उनके भाई का नाम लक्ष्मण था। तो इस तरह से उनको चीजें याद रह जाती हैं।
तो ये फायदा होता है रोल प्ले का कि एक्टिवली स्टूडेंट्स इसमें पार्टिसिपेट भी करते हैं एंड वो एक्चुअल में इंजॉय करते करते बहुत सी चीजें सीख जाते हैं। जनरली ये चीजें छोटे बच्चों को सिखाई जाती हैं, जैसे कि छोटे बच्चों को अगर हमें बताना है कि हम क्रिसमस क्यों मनाते हैं तो वो रोल प्ले के साथ मना बताया जाएगा, उनको सेंटा बना करके बुलाया जाता है स्कूल्स में, आपने आजकल देखा होगा। तो रोल प्लेज होंगे तो इंटरेस्ट होगा, इंटरेस्ट होगा तो नॉलेज अच्छे से जाएगा। नेक्स्ट है case study. So case study क्या होता है, इसमें किसी एक, कोई भी एक टॉपिक है वो क्लास में बता दिया जाता है स्टूडेंट्स को, ठीक है। एंड then क्या बोला जाता है स्टूडेंट्स को कि इस टॉपिक पर आप लोग सर्च करके आइए। उन लोगों को कुछ समय दे दिया जाएगा, एक दिन, दो दिन, तीन दिन, कुछ भी, एंड बोला जाएगा कि इसके बारे में सर्च करके लाइए। चाहे वो गूगल से करें, चाहे घर पे किसी को पूछें, या फिर वो अपनी किसी बुक से देखें, वो उनकी चॉइस है। बस केस स्टडी में ये रहता है खुद से बच्चों ने स्टडी करना है। इसमें भी एक्टिव पार्टिसिपेशन होती है स्टूडेंट्स की, एंड वो क्योंकि खुद से सर्च करते हैं या घर पे पूछते हैं तो वो अच्छे से सुनते हैं चीज़ों को। ये छोटी-छोटी सी चीज़ें होती हैं जो कि ह्यूमन साइकोलॉजी पे डिपेंड करती हैं, तो वो अच्छे से सुनते हैं एंड उनको वो चीज़ें हमेशा याद रह जाती हैं, ठीक है। अब यहाँ पे teacher focus strategy, mixed strategy और स्टूडेंट फोकस स्ट्रेटेजीज हैं। इसको आपने बस इतना याद रखना है कि अगर लार्ज ग्रुप है तो हम लेक्चर, टीम टीचिंग और टीवी वीडियो प्रेजेंटेशन यूज करते हैं। स्मॉल ग्रुप है तो group discussion, seminar, panel discussion, ये ये यहाँ पे जो कुछ भी है ये सब हम करते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन इस तरह से पूछा जा सकता है कि अगर हमें क्लास में रोल प्ले करवाना है, ठीक है, तो क्या कंडीशन होनी चाहिए? तो कंडीशन ये होनी चाहिए कि अगर स्मॉल ग्रुप है तो हम रोल प्ले करवा सकते हैं, अगर लार्ज ग्रुप है तो हम रोल प्ले नहीं करवा सकते। तो आपने ये याद रखना है। इंडिविजुअल स्टूडेंट को अगर हमने पढ़ाना है, एग्जाम में ये पूछा गया था एक बार कि अगर इंडिविजुअल यानी कि सिर्फ एक स्टूडेंट को अगर हम पढ़ाना चाहते हैं तो क्या हम टीम टीचिंग कर सकते हैं? टीम टीचिंग का मतलब होता है दो तीन टीचर एक साथ क्लास में आकर के क्लास को पढ़ाएंगे। तो इंडिविजुअल टीचर के इंडिविजुअल मेथड में हम लोग कभी भी टीम टीचिंग नहीं कर सकते, क्योंकि एक बच्चे को पढ़ाना है तो एक टीचर काफी है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो भी पॉइंट्स हैं इनको नोट कर लीजिए। अब एक क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है which among the following gives more freedom to the learner to interact. So एक लर्नर को इंटरेक्ट होने में यानी कि दूसरे से बातचीत करने में, डेटा शेयर करने में ज्यादा फ्रीडम मिलती है किस मेथड में? Use of film, small group discussion, lecture by experts, viewing country wide classroom program on TV. यानी कि पूरे कंट्री लेवल पे हम टीवी में कोई क्लासरूम अटेंड कर रहे हैं, जैसे न्यूज हम सुनते हैं, किसी एक्सपर्ट का लेक्चर, सेकंड ऑप्शन में बोला गया है ग्रुप डिस्कशन या फिर फिल्म यूज करके। सो राइट आंसर है option number two, that is small group discussion. इसमें क्या होता है, स्टूडेंट्स की यानी कि लर्नर्स की ज्यादा इंटरेक्शन होती है, वो ज्यादा किसी भी चीज में पार्टिसिपेट कर सकते हैं।